अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Hamza zeb और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सुबह होते ही behria town के मालिक malik riaz ने बड़े बड़े सहाफ़ियों का पोल खोल दिया है, बड़े बड़े सहाफ़ियों को नंगा कर दिया है, इनका कच्चा चिट्ठा खोलकर अवाम के सामने रख दिया है कि वो सहाफ़ी जो पेंट कोट टू पीस पहनकर आपको टीवी पर नज़र आते हैं और बहुत ही मोमिन बनते हैं, लोगों पर तनकीद करते हैं, दरअसल वो कितने दूध के धुले हैं, आज malik riaz ने वाज़े तौर पर अवाम को बता दिया है। इस वक्त सोशल मीडिया पर behria town का लेटर हेड जो कि चार सफ़ात पर मुश्तमिल है वो सर्कुलेट कर रहा है, विद इन सेकंड्स लाखों लोगों तक वो जा रहा है। क्यों? क्योंकि उनमें उन्नीस सहाफ़ी ऐसे हैं जिनकी तमाम तर तफसीलात दर्ज हैं, जिसमें behria town की तरफ से ये क्लेम किया गया है कि हामिद मीर ने कितने पैसे लिए, जावेद चौधरी ने कितने पैसे लिए, मुनीब फारूक ने कितने पैसे लिए, सना बुच्चा ने कितने पैसे लिए और साथ ही साथ दीगर नजम सेठी साहब ये कैसे पीछे रह सकते हैं, इन्होंने कितने पैसे लिए। तमाम तर तफसीलात जो हैं आज एक्सपोज हो गई हैं, मंजर आम पर आ गई हैं। और आपको मालूम है कि malik riaz के ऊपर वादा वादा माफ़ गवाह ना बनने पर प्रेशर डाला गया था कि आप एक सौ नब्बे मिलियन पाउंड का जो मामला है, जो इमरान खान के ऊपर केस बनाया गया है, आप जो है उसमें बयान दे दें कि हाँ ये गलत था। तो उस पर malik riaz साहब ने जो बयान दिया था उस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ ये जो उन्नीस सहाफ़ियों को प्लॉट मिले हैं, गाड़ियाँ मिली हैं, बाहर के टूर करवाते रहे हैं malik riaz साहब, उन वो किन किन लोगों को मिले हैं और साथ ही साथ जनाब किस किस्म का प्लॉट मिला, कहाँ मिला, गाड़ी कितनी मालियत की मिली, कितने पैसे मिलते रहे, इन तमाम तफसीलात पर बात करेंगे। लेकिन आपसे दस बसा गुजारिश हुई है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, घंटी के बटन को ऑन कर लें और कमेंट में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको आगे चलकर टोटल मैं पहले बता दूं, उन्नीस सहाफ़ी ऐसे हैं जिनको गाड़ियां मिली, करोड़ों रुपया मिलता रहा है, करोड़ों रुपया बाहर के टूर्स होते रहे हैं। वो सहाफ़ी जो बड़े मोमिन बने फिरते हैं, उनके नाम भी मंजर आम पर आ गए हैं। तमाम नाम आपको बताऊंगा, तमाम तफसीलात बताऊंगा किसको कितने पैसे मिले। लेकिन उससे पहले आ, malik riaz के ऊपर बहुत देर से एक प्रेशर डाला जा रहा था। जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और इमरान खान की हुकूमत गिराई गई तो किसी तरह सबसे पहले जब malik riaz की और आसिफ अली ज़रदारी साहब की दुबई में मीटिंग हुई, ज़रदारी साहब चूँकि malik riaz साहब के साथ बहुत क्लोज़ हैं, ज़रदारी साहब ने उन्हें बताया समझाया कि आप एक सौ नब्बे मिलियन पाउंड वाला जो केस है जो इमरान खान के ऊपर बनाया गया है उसके ऊपर वादा माफ़ गवाह बन जाएँ ताकि इमरान खान को सख्त और सख्त सज़ा दी जाए। जिस पर malik riaz साहब ने एब्सोल्युटली not कहा। उन्होंने कहा कि मैं किसी के दबाव में, किसी के प्रेशर में नहीं आऊँगा। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनती है और malik riaz साहब रिलैक्स हो जाते हैं कि अब जरदारी साहब सदर हैं, अगर कोई ऐसा मामला हुआ तो जरदारी साहब बीच बचाव करवा देंगे। लेकिन जरदारी साहब ने बीच बचाव नहीं करवाया। फिर उसके बाद पेशावर behria town का, का जो हाल हुआ वो आपके सामने है। वहाँ के पठान जो हैं इस वक्त malik riaz साहब की जान लेने को तुले हुए हैं। वो कह रहे हैं कि माड़ा हमारा इतना अरबों का नुकसान हो गया। और ज़ाहिर बात है, लोगों ने धड़ाधड़ वहाँ पर फाइलें ली, वहाँ पर फाइलें कम थी, बंदे ज़्यादा थे, मामला ये थे। अब हुआ क्या है, मादा वादा माफ़ गवाह ना बनने पर malik riaz साहब के ऊपर मज़ीद प्रेशर डाला गया। behria town की इस वक्त सोसाइटीज़ का जो हाल है वो आप सबके सामने है। इस वक्त इन्वेस्टर जो हैं वो behria town में इन्वेस्ट नहीं कर रहे। हर तरह की सरमायाकारी जो behria town से मुंसलिक है वो मुकम्मल तौर पर रुक गई है। फिर आपने दो तीन दिन पहले देखा नैब ने किस तरह behria town के दफ्तर पर, जो मरकज़ी दफ्तर था, वहाँ छापा मारा, रिकॉर्ड को तहवील में ले लिया। अब जो असल हकीकत है, अब मैं वो आपको बताने लगा हूँ। आज सुबह होते ही, आज हफ्ते का दिन है और malik riaz साहब की तरफ से बड़े बड़े सहाफ़ियों को एक्सपोज करने का फैसला कर लिया गया है। ठीक दो दिन पहले एक और ख़बर सर्कुलेट करी थी, वो भी अगले दिनों में मैं आपको बता दूंगा कि malik riaz साहब एक अपना चैनल भी लॉन्च करने जा रहे हैं, न्यूज़ चैनल। इससे होगा क्या है कि वो कम अज़ कम अपने आप को डिफेंड करेंगे कि ये बात ऐसे नहीं है, ये बात ऐसे है। और अगर malik riaz साहब किसी के हवाले से बात करते हैं तो इसमें किस हद तक सदाकत है, ये मैं आपको उन तमाम सहाफ़ियों के नाम पढ़ के जब बताऊँगा तो आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या सही है और क्या गलत है। सबसे पहले मुबशिर लुकमान साहब का नाम सरे फहरिस्त है। नंबर वन पर मुबशिर लुकमान साहब हैं। लेटर हेड आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे होंगे। मुबशिर लुकमान साहब को रिसीव हुए हैं जी दो करोड़ पचासी लाख रुपए रिसीव हुए हैं और ये नेशनल बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन की गई है मुबशिर लुकमान साहब को। दूसरे नंबर पर डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हैं जनाब, इन्हें एक करोड़ सात लाख रुपए दिए गए, नेशनल बैंक की तरफ से ट्रांजैक्शन हुई और सात फुली पेड ट्रिप्स भी करवाए गए हैं। ये सात जो पेड्स हैं ट्रिप से ये malik riaz साहब की तरफ से शाहिद मसूद साहब को करवाए गए, जिसमें दुबई था और कुछ दीगर ममालिक थे। वहाँ पर जो होटल्स थे, जो खाने पीने था, जो कार का ट्रैवलिंग का रेंट था, वो सब malik riaz साहब पे करते रहे हैं। फिर नंबर तीन पर ये को कैसे पीछे रह सकते हैं, नजम सेठी साहब। नजम सेठी साहब को अब तक एक करोड़ चौवन लाख रुपए जो हैं वो दिए गए हैं malik riaz साहब की तरफ से। एक कनाल का प्लॉट दिया गया है, तीन फुली पेड ट्रिप करवाए गए हैं यूएसए के। फिर जनाब ये जो ट्रांसफ़र हुए हैं पैसे, ये मुस्लिम कमर्शियल बैंक के ज़रिए हुए हैं, ये भी तफसीलात सामने आ गई हैं। बैंक अकाउंट्स भी इसके ऊपर मेंशन है। नंबर फोर पर कामरान खान साहब मौजूद हैं, इन्हें अब तक जनाब बासठ लाख रुपए जो हैं वो दिए गए हैं और दो करोड़ का एक हाउसिंग जो प्लॉट है वो behria town में अलॉट किया गया है और पैसे जो हैं वो इन्हें एमसीबी बैंक के ज़रिए ट्रांसफ़र किए गए हैं, जो कि behria town में एक ब्रांच भी मौजूद है। फिर उसके बाद नंबर पाँच पर हसन निसार साहब हैं, इन्हें एक करोड़ दस लाख रुपए अब तक दिए गए हैं और दस मरले का एक प्लॉट भी behria town में अलॉट किया गया है malik riaz साहब की तरफ से। अब सुनते जाएँ, बहुत अहम खबर है। नंबर छः पे हामिद मीर साहब हैं। हामिद मीर साहब को इस लेटर हेड के मुताबिक, और याद रखिएगा ये जो मैं आपको तमाम तर तफसीलात बता रहा हूँ और आप स्क्रीन पर भी बार बार लेटर हेड देख रहे हैं, ये मैंने खुद नहीं बनाए, behria town का लेटर हेड है और उनकी तरफ से ये तमाम तर तफसीलात पब्लिक की गई हैं और जिन सहाफ़ियों के नाम इसमें दर्ज किए गए हैं उनके पास खुला मौका है कि वो सोशल मीडिया पर ये अपना बयान दे सकते हैं क्या है कि उन्होंने malik riaz से पैसे लिए हैं या नहीं लिए। बहरकैफ नंबर छः पर जो है वो हामिद मीर साहब हैं, इन्होंने दो करोड़ पचास लाख रुपए अब तक malik riaz साहब से लिए हैं। पाँच कनाल का प्लॉट भी लिया है इस्लामाबाद में और ये पैसे जो हैं वो एम सी बी बैंक के ज़रिए ट्रांसफ़र हुए हैं और इसका अकाउंट नंबर भी इस लेटर हेड में मेंशन है। फिर उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ नंबर सात पर कौन है। नंबर सात पर है मज़हर अब्बास साहब। मज़हर अब्बास साहब को अब तक पचास लाख रुपए जनाब behria town की तरफ से मिले हैं और दस मरले का एक प्लॉट लाहौर behria town में अलॉट किया गया है मज़हर अब्बास साहब को। मेहर बुखारी, मेहर बुखारी का जनाब सातवां नंबर है। मेहर बुखारी को अब तक behria town के मालिक malik riaz साहब से पचास लाख रुपए मिले हैं और साथ ही साथ जनाब जो एक कनाल का प्लॉट इस्लामाबाद में अलॉट किया गया है। फिर उसके बाद नंबर नौ पर मारवी सरमद, मारवी सरमद का नाम जो है वो सरे फहरिस्त है, नंबर नौ पर हैं, पीछे हैं लेकिन कोई बात नहीं, पैसों की तादाद ज़्यादा है। दस लाख रुपए जनाब अलॉट किए गए हैं और मनी ट्रांसफ़र जो है वो एम सी बी बैंक के ज़रिए हुई है। नंबर दस पर अरशद शरीफ साहब जो कि शहीद हो गए। अरशद शरीफ साहब को इस तफसीलात के मुताबिक कोई पचास लाख रुपए दिए गए थे और एक कनाल का प्लॉट इस्लामाबाद में अलॉट किया गया था। मारवी सरमद और अरशद शरीफ साहब को मैंने आपको बता दिया है। फिर उसके बाद अरशद शरीफ साहब को जो है वो ब्यूरो चीफ दुनिया टीवी का लगाया गया था और malik riaz साहब ने ये दो हज़ार ग्यारह में लगाया था और पैंसठ लाख रुपये अलॉट किए थे जो कि दो इंस्टॉलमेंट्स में दिए गए थे। फिर नुसरत जावेद जो हैं इन्हें अठहत्तर लाख सेवेंटी एट लाख रुपीज़ दिए गए हैं। टोयोटा करोला दी गई है और डी एच ए लाहौर में एक प्लॉट दिया गया है। नंबर बारह पर मुश्ताक नहास साहब हैं जनाब, पचपन लाख रुपया दिया गया है और साथ ही साथ जनाब behria town में एक प्लॉट भी दिया गया है। अब अगली खबर जो है अहम है, जावेद चौधरी साहब हैं, तीन लाख रुपया पर कॉलम इनके मिलता रहा है, कॉलम्स अच्छे थे इनके। सना बुच्चा को तिरपन लाख मिलता रहा है, फिफ्टी थ्री। मुनीफ फारूक पच्चीस लाख लेते रहे हैं और आफ्ताब इकबाल को बहुत सी चीज़ें अलॉट की गई, जियो पी एम एल एन का कोऑर्डिनेटर malik riaz और पता नहीं क्या क्या देते रहे हैं। आप मज़ीद इस हवाले से तफसीलात जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन को ऑन कर लें। मुझे नहीं इजाज़त, अल्लाह निगहबान।